Indiabulls housing finance limited के ऊपर ऑलरेडी मैं एक प्रीवियस वीडियो अपलोड किया था और उस प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको खुद बताया था। दोस्तों, आप 220 लेवल पे बाइंग भी कर सकते हैं, जो ऑलरेडी बाइंग लिए हैं इस लेवल पे एवरेज भी करके चल सकते हैं और Indiabulls housing finance limited में डरने वाली बात नहीं है। इंडिया बुल्स एक ऐसी चीज़ है, यानी ऐसा एक स्टॉक है जो रैली देता है तो कंटेंट रैली देता है, उस कंटेंट रैली में टोटली ओवर बाइंग होना चाहिए, क्योंकि भाई साहब को क्या है, अटेंशन ज़्यादा चाहिए। तो ये अटेंशन की ज़्यादा चक्कर में एक बार गड़बड़ भी करते हैं, एक बार ज़्यादा खुशी हो जाती है तो रैली भी दे जाते हैं अपने इंडिया बुल्स भाई। तो देखिए, इंडिया बुल्स जो स्टॉक है इसके अंदर अभी ओवर बाइंग हो रहा है और इस ओवर बाइंग का जो कंसोलिडेशन है लगभग आपको काफ़ी समय तक लेके चलेगा, शॉर्ट टर्म टारगेट्स तक ये पोजीशन लेके चलेगा। और अगर यहाँ से भी ब्रेक करने वाला है ज़्यादा से ज़्यादा 210 और 215 ही इंडिया बुल्स देगा, क्योंकि और इन, इन जो अटेंशन है इसे ज़्यादा चाहिए, क्योंकि ओवर बाइंग के बिना, ज़्यादा टुन होने के बिना ये ऊपर नहीं बढ़ सकते और सही रास्ता जब तक नहीं इनको दिखता उतरे तक, जब तक टेढ़ा बिंगा ही चलेंगे इंडिया बुल्स भाई। तो सजेस्ट मैं आपको <laughs> ये करने वाला हूँ कि इंडिया बुल्स के अंदर अभी भी बाई कर सकते हैं, इसमें नेक्स्ट टारगेट बन रहे हैं, ये टोटली कंसोलिडेशन लेवल पकड़ के रैली देने वाला है। तो दोस्तों, मेरी बातें आपको थोड़ा बहुत गलत लग रही हैं तो दिल से माफ़ कर दीजिए, आपका ही बच्चा हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Indiabulls housing finance limited. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Indiabulls housing finance limited का ये वन डे का कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आगे चल के वीडियो में 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट एनालिसिस करके बताऊंगा इंट्राडे के अंदर ट्रेड और पोजीशन कैसे पकड़नी है। और इतना बड़ा स्क्रीनशॉट लेके आने का मेरा एक ही मकसद है, आपको समझाना। समझाना ये था कि स्टॉक के अंदर देखिए, इसको भी बॉटम फिशिंग ही बोलते हैं, इसी को भी बॉटम फिशिंग बोलते हैं और इसको भी बॉटम फिशिंग ही बोलते हैं, कुछ फर्क नहीं है। पर ये, ये तीनों में एक चीज़ कॉमन है। एक चीज़ कॉमन क्या है? बॉटम फिशिंग। और इन तीनों में दो डिफरेंट बॉटम फिशिंग्स है, वो मैं आपको बताता हूँ। ये कंसोलिडेशन वाला बॉटम फिशिंग है, दिख रहा है आपको, और ये वाला जो है ये डायरेक्ट रैली वाला बॉटम फिशिंग है। अब ये जो बॉटम फिशिंग का जो इधर मेंटेनेंस हो रहा है ये ओवर बाइंग का हो रहा है, जिसे बोलते हैं हम लोग कंसोलिडेशन, ये वाला हो रहा है। अब इस कंसोलिडेशन में ये जानबूझ के हमारे जो फाइनल ब्रेकआउट जब डिविडेंड ला के रैली दिया, मैंने बोला था दोस्तों पूरा कवर करेगा, देखिए पूरा कवर कर गया। अब ये क्या कर रहा है, यहाँ तक तो प्रॉपर रैली दिया था 2021 की, इम्प्रॉपर रैली डिविडेंड आने के बाद जितना खाना है उससे ज्यादा खा गया, जिस बदहजमी के वजह से स्टॉक में रिवर्सल ट्रेंड आ गया। अब इस रिवर्सल ट्रेंड का कारण ये नहीं है कि इसके अंदर अर्निंग्स पॉजिटिव आई भी लेके जा रहा है, कारण ये है कि इसके अंदर जो डिविडेंड की इम्प्रॉपर रैली है उसे क्लोज कर रहा है। अब फिर से प्रॉपर रैली देगा जो थ्री प्लस लेवल होने वाले हैं। तो मैं सजेस्ट करूंगा जो ऑलरेडी बाई करे हैं यहाँ पे एवरेज करिए, वरना 210 और 215 तक जो ट्रेंड रिवर्सल होगा इसमें भी कर सकते हैं। तो अभी भी सजेशन कर रहा हूँ, अभी भी कर लीजिए, पाँच दस रुपये में कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। और टारगेट्स इसमें पहले 240 होंगे, दूसरे टारगेट 255 होंगे, फाइनल टारगेट 270 होंगी। जब ये 255 270 टारगेट अचीव होने के बाद सस्टेन करेगा तो 300 प्लस लेवल्स होंगी। ऑलरेडी कॉम्प्लिकेटेड एमएसीडी बनाते हुए बॉटम फिशिंग के हिसाब से जो फाइनल्स लेवल पे क्लबिंग होता है वो होता है माइनस टेन, और ये माइनस टेन लेवल के पास आके रुका है। ज़्यादा से ज़्यादा माइनस इलेवन पॉइंट थर्टी फाइव जाएगा, इससे ज़्यादा इंडिया बुल्स के अंदर रिवर्सल ट्रेंड नहीं आएगा। तो सजेशन मेरा है बाई कर लो, ऑलरेडी बाई कर रहे हैं एवरेज कर लो। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। Indiabulls housing finance limited का 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और Indiabulls housing finance limited totally आज जो एक कंसोलिडेट में था, ये मंडे लाइव मार्केट में बाइंग प्रेशर देने वाला है। और इस बाइंग प्रेशर का सबूत दोस्तों आज आपको बॉटम फिशिंग के साथ चालू हुआ और एक ही लेवल पे आके सस्टेन करने लगा और माइनस लेवल एमएसीडी में क्लबिंग की परफेक्ट रैली नहीं हुई, यानी ये इम्प्रॉपर रैली देते हुए डायरेक्ट टारगेट्स देने वाला है इस तरीके से। तो सजेशन मेरा ये है मंडे लाइव मार्केट में इंडिया बुल्स पर टोटली बाइंग प्रेशर पे काम करिए। 27 अगस्त 2021 Friday Indiabulls housing finance limited का क्लोजिंग है 220.00 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर 30 अगस्त 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।